खत्रों के खिलाडी 11 के कल के एपिसोड के बाद फैन्स काफी जादा गुसे में नजर आए रोहित छेटी ने शो की शुरुवात की काफी अच्छे नोट पर जहां पर उन्होंने सभी कंटेस्टेंट्स के बीच के बॉंड की बात भी की जिसके बाद उन्होंने बताया कि इस हफते पार्टनर स्टंट होने वाला है और उन्होंने जब पेर्स के नाम बताये तो उन्होंने सबसे बहले बताया कि अभिनव शुकला के साथ अनुषका सेन परफॉर्म करेंगी वरुन सूद के साथ परफॉर्म करेंगी दिव्यांका त्रिपाथी, अर्चुन बिजलानी के साथ होंगे राहुल वैद्दे विशाल अदित्य सिंग के साथ श्वेता तिवारी और सना मकबूल के साथ निकीत तमबोली अभिनव शुकला को जब अनुष्का सेन के साथ टास्क दिया गया तो अनुष्का सेन बिलकुल भी परफॉर्म नहीं कर पाई और उनके पार्टनर की वज़े से अभिनव भी इस टास्क में आगे नहीं बढ़ पाए और इस टास्क को जीत नहीं पाए जिसके बाद ट्विटर अतीस काफी जादा नराज हो गए क्योंकि लास्ट वीक भी कुछ ऐसा ही हुआ था जब अभिनव शुकला को पेर अप किया था निकीत तमबोली के साथ ट्विटर अतीस का मानना है कि अभिनव शुकला को डेलिबरेटली वीक कंटेस्टेंट्स के साथ पेर अप किया जा रहा है खत्रो के खिलाडी 11 और अभिनव शुकला के फैन्स ने ट्विटर पर अपना गुसा जताया एक फैन ने ट्विट करते हुए लिखा feeling bad for अभिनव शुकला, be strong अभिनव दूसरे फैन ने लिखा अभिनव शुकला is strongest contestant on खत्रो के खिलाडी 11 whenever he performs solo he aced the stunts but again his partner disappointing एक और यूजर ने लिखा no disrespect but it's sad reality why अभिनव शुकला always get weaker partner in खत्रो के खिलाडी 11 most of the time nikki today anushka he never got strong partner every other contestant are always getting strong partner if this is not pre-planned setup then what is this it's shameful एक और खत्रो के खिलाडी 11 के फैन ने लिखा कि वो अभिनव शुकला की फैन तो नहीं है लेकिन जिस तरह से Colors TV उन्हें ट्रीट कर रहा है वो बहुत ही unfair है अगर वो नहीं चाहते थे कि वो fair play करे तो उन्होंने शो ही offer क्यों किया भिनव शुकला को झाहते थे कि वो अभिनव शुकला की वो नहीं है